Hello friends, तो आज के इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूं कि कैसे आप अपनी जो मल्टीपल इमेजेस होती हैं उनको एक PDF फाइल में कन्वर्ट कर सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, इससे पहले मैंने एक वीडियो बना रखा है, उस वीडियो को आपने बहुत सारा प्यार दिया है जो उसको 100 के व्यूज़ तक पहुंचा दिया है। तो फ्रेंड्स वो जो वीडियो थी और आज जो वीडियो मैं बनाने वाला हूं उनमें डिफरेंस ये है कि पहले वाली जो वीडियो मैंने बनाई है उसमें मैंने जो आपको तरीका बताया था उसमें आप एक सिंगल इमेज को एक टाइम पर कन्वर्ट कर सकते थे PDF के अंदर। लेकिन फ्रेंड्स आज जो तरीका मैं आपको बताने वाला हूँ उसके अंदर आप मल्टीपल इमेजेस यानी कि दो या दो से ज़्यादा इमेजेस को आप एक साथ एक PDF फाइल में आसानी से कन्वर्ट कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं और जानते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आ चुका हूँ अपने मोबाइल की डिस्प्ले पर और अब मैं बताऊंगा कैसे आप अपनी एक साथ जो मल्टीपल इमेजेस हैं उनको PDF में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर इसके लिए मैंने एक एप्लीकेशन फ्रेंड्स यहाँ पर फाइंड आउट किया है और उस एप्लीकेशन का नाम है फ्रेंड्स स्मॉल PDF. ये एप्लीकेशन फ्रेंड्स आपको प्ले स्टोर पर आसानी से मिल जाएगा और अगर आप प्ले स्टोर पर इसे डाउनलोड नहीं करना चाहते हैं तो इसकी एक वेबसाइट है फ्रेंड्स, यहाँ पर इसी नाम से स्मॉल PDF आप जब सर्च करेंगे तो पहले नंबर पर जो वेबसाइट आपको दिखेगी वो इस एप्लीकेशन की वेबसाइट है। यहाँ पर भी जाकर आप वो काम आसानी से कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा, इसको आप डाउनलोड करने के बाद इसको आपको ओपन करना है और जब आप ओपन करेंगे फ्रेंड्स यहाँ पर इसके अंदर आपको एक सिंपल सा यूज़र इंटरफेस दिखाई देगा जिसमें बीच में आपको एक प्लस का आइकन दिखेगा। तो फ्रेंड्स जब इस प्लस वाला आइकन पर जब आप क्लिक करेंगे तो ये पूछेगा कि आप अपनी जो इमेजेस हैं उनको कहाँ से सेलेक्ट करना चाहते हैं, तो यहाँ पर आप गैलरी कर दीजिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर इसके बाद मैं अपनी गैलरी में चला जाऊँगा, जो मेरे मोबाइल फ़ोन गैलरी है उसके अंदर जो इमेजेस हैं वो मुझे यहाँ दिख जाएंगी। अब फ्रेंड्स यहाँ पर आपको इमेजेस सेलेक्ट करनी है। सेलेक्ट करने का तरीका क्या है कि इमेज को आप होल्ड करके रखिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने इसको होल्ड कर लिया है और जब दूसरी इमेज पर आप टैप करेंगे तो वो भी सेलेक्ट हो जाएगी। इस तरीके से आप मल्टीपल इमेजेस को सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैंने इसमें छः इमेजेस या सात आठ इमेजेस में कर लेता हूँ। यहाँ पर फ्रेंड्स देख सकते हैं ये छः नौ इमेजेस फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने सेलेक्ट कर ली हैं। अब फ्रेंड्स यहाँ पर इनको टिक करने के बाद ऊपर एक आइकन आपको दिखेगा सेलेक्ट कर, उस पर आपको क्लिक करना है। तो फ्रेंड्स जब आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपकी जो फाइल है PDF फाइल वो यहाँ पर क्रिएट हो जाएगी। क्रिएट होने के बाद करना क्या है, आपको स्लाइड करके देख सकते हैं क्या क्या आपने यहाँ पर सेलेक्ट किया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर ये जो इमेजेस हैं इनके अंदर आप चेंजेस भी कर सकते हैं। नीचे आप देख सकते हैं प्लस का आइकन है, यहाँ पर आप ऐड कर सकते हैं और भी इमेजेस जो भी आप चाहें गैलरी में जाकर। दूसरा आइकन है रीऑर्डर, यानी कि जो इमेजेस आज जैसे आपको सीरियल वाइज दिख रहे हैं उनको आप रीऑर्डर कर सकते हैं, इस इमेज को पीछे कर सकते हैं, उस इमेज को आगे कर सकते हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स फिल्टर भी आप यूज कर सकते हैं, क्रॉप का ऑप्शन आपको दिया जाता है, इमेज को आप क्रॉप कर सकते हैं, छोटा बड़ा कर सकते हैं आसानी से। यहाँ पर फ्रेंड्स जो क्रॉप के बाद एक रोटेट का ऑप्शन है, इमेज को रोटेट करना है वो आप यहाँ से कर सकते हैं और किसी इमेज को आपको डिलीट करना है तो वो भी यहाँ पर आप आसानी से कर सकते हैं।
फ्रेंड्स, यहाँ पर ऊपर आपको दिख रहा होगा ये जो PDF है इसका जो फाइल नेम है वो यहाँ पर आपको यहाँ पर देख सकते हैं, इसको आप यहाँ से आसानी से चेंज कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इन सबको करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा है ये एक ब्लू कलर में सेव का, इस पर आपको क्लिक करना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपकी जो PDF फाइल है वो क्रिएट हो चुकी है। और जब आप थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर सबसे नीचे यहाँ पर देखेंगे आप एक ऑप्शन दिखेगा नीचे की साइड में सेव टू डिवाइस, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जब इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका जो डाउनलोड ऑप्शन है आपके mobile phone का, वहाँ पर इनको आप यहाँ पर सेव कर सकते हैं सेव वाले ऑप्शन पर क्लिक करके। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने इनको सेव कर दिया है और इस PDF फाइल को मैं आपको खोल के दिखा देता हूँ। फ्रेंड्स देखिए, जो इमेजेस मैंने सेलेक्ट की थी वो एक PDF फाइल के अंदर कन्वर्ट हो चुकी हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसके बाद मैं आपको अपने जो फाइल मैनेजर है उसमें जाकर दिखा देता हूँ। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं अपने आ चुका हूँ फाइल मैनेजर में और रिसेंट फाइल्स यहाँ पर फ्रेंड्स दिखा देता है थर्टी डेज़ की। तो सबसे ऊपर जो फाइल आपको दिख रही है स्मॉल PDF जो मैंने एप्लीकेशन से फाइल को क्रिएट किया उसको मैं ओपन कर देता हूँ। ओपन करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर इसको ओपन करने के बाद देख सकते हैं जो इमेजेस मैंने सेलेक्ट की थी वो सभी एक फाइल के अंदर कन्वर्ट हो चुकी हैं। तो फ्रेंड्स, कुछ इस तरीके से आप किसी किन्हीं भी दो या चार इमेजेस को, दस इमेजेस को आसानी से PDF के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करूंगा ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और अगर आपने हमारी वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो फ्रेंड्स चलिए चलते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।